उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए हम सब बैठ जाते हैं। इस अच्छे समय के लिए मैं परमेश्वर को एक बार फिर से धन्यवाद देता हूं, क्योंकि हमारा परमेश्वर जो है वो महान परमेश्वर है और उनके कार्य जो हैं वो हमेशा जो है वो अपने लोगों के जीवन में दिखाते आए हैं। कई बार हम उनको भूल जाते हैं, कई बार हम उनको त्यागते हैं, लेकिन परमेश्वर जो है हमें ना कभी भूलते हैं ना त्यागते हैं। सो ऐसे महान परमेश्वर की आराधना करना हमारे लिए सौभाग्य की बात है। और ये परमेश्वर जो है अपने कार्यों को अपने वचन के द्वारा हमें लिख के दिए हैं और उनके कार्य जो हैं वो अनमोल हैं और उन कार्यों को जब हम स्मरण करते हैं तो हम उनका आदर करने वाले बनते हैं। उनके जो छवि को जब हम देखते हैं परमेश्वर के वचनों में, तो हम अपने आप ही उनको हम ऑनर करते हैं, उनका आदर करते हैं। सो इस संध्या काल के समय थोड़ा समय हम इस टॉपिक पर हम ध्यान देंगे और वो टॉपिक ये है कि आदर और महिमा परमेश्वर को देने वाले बने। जो विश्वासी हैं वो क्या करें, वहाँ लिखा है honour the Lord your God. हम परमेश्वर को आदर देने वाले बने। जितना हो सके, जितना ज़्यादा हम परमेश्वर का आदर करें उतना ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी अच्छा है। और हम उनके कार्यों में हम संलग्न रहते हुए हम उनका आदर हम करते हैं। इन बातों को आज हम सीखेंगे किस प्रकार परमेश्वर के प्रिय लोगों ने परमेश्वर का आदर किया और जिससे परमेश्वर जो है वो आनंदित हुए। When we honor God, God honors you and me. That's what the word of God reminds us. So हम परमेश्वर को आदर और महिमा देने वाले बने। तो आज हम थोड़ा समय इन वचनों को देखेंगे। इसलिए मैंने आज जो चुना है वो नीति वचन प्रोवर्ब्स चैप्टर थ्री से लिया गया है। जब हम प्रोवर्ब्स को देखते हैं तो प्रोवर्ब्स एक बहुत ही अच्छा किताब है जिसमें हर वर्ग के लोगों के लिए किस प्रकार हमें इस दुनिया में रहना है वो सिखाता है। So Proverbs, when we read every day, if we read one chapter, it leads us in a very closer to God. परमेश्वर के ज्ञान को सिखाते हुए हमें परमेश्वर की किस प्रकार आदर करना है वो हमें सिखाता है। तो कैसे हम संपूर्ण मन से, पूरे ज्ञान से हम परमेश्वर का आदर करने वाले बने, ये परमेश्वर आपसे और मुझसे चाहते हैं। तो इसलिए हम जब पांचों वचन से अगर हम देखें, थर्ड चैप्टर उसका फिफ्थ वर्स से, हालांकि पहले चार वचन भी बहुत महत्वपूर्ण है, परंतु मैं समय नहीं है इसलिए पांचवें वचन से मैं आगे बढ़ रहा हूं। पांचवें वचन में लिखा है, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। देखिए पांचवें वचन में लिखा है, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना। The one who honours God, he never depends upon his thinking और his thoughts और his wisdom. ये पहली क्वालिटी को हमें सीखना है। हम परमेश्वर को जो ऑनर करने वाले जो हम हैं, we have to trust the Lord with all our heart.
Trusting God is important. The one who trust God, the one who honours God. If you do not trust God, you may not obey him, you may not honour him. So जब हम परमेश्वर का आदर हमें करना है तो पहली बात जो हमें सीखना है वो ये है कि हम परमेश्वर पर विश्वास करें, परमेश्वर की बातों पर विश्वास करें, परमेश्वर के कार्यों पर विश्वास करें। और इसलिए पांचवें वचन में लिखा है, तो अपनी समझ का सहारा ना लेना, तो अपनी समझ का सहारा ना लेना, परंतु संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। सो संपूर्ण मन से जो यहोवा पर भरोसा रखते हैं वो परमेश्वर को आदर देते हैं, परमेश्वर की महिमा करते हैं। सो हम यहाँ पर उस बात को मन में रखते हुए आगे बढ़ते हैं कि क्या मैं परमेश्वर पर संपूर्ण रूप से भरोसा रख रहा हूं या नहीं, या मैं अपने समझ का सहारा लेते हुए आगे बढ़ रहा हूं। जब कभी हम अपने समझ का सहारा लेकर आगे बढ़ते हैं तब हम जरूर हम जो है संपूर्ण रूप से परमेश्वर पर भरोसा नहीं रख सकते हैं। तो इसलिए यहां पर लिखा है संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रख। संपूर्ण मन से, जो संपूर्ण मन कह रहे हैं उसका तीन महत्वपूर्ण बातों को हम देख सकते हैं उसमें। संपूर्ण मन से जब परमेश्वर कह रहे हैं, पहली बात यह है we have to trust him fully. ये पहली बात है। संपूर्ण मन से उनका आदर करना का अर्थ यह है कि हम क्या करें, पूर्ण रूप से उन पर भरोसा रखें। दूसरा, जो हम कुछ चीजों को त्याग दें जो हमें ज्ञान के रूप से लगता है कि वो अच्छा है। कई बार हम ज्ञान का इस्तेमाल करते हुए हमें लगता है कि वो चीजें अच्छी हैं और हम उसके पीछे जाते हैं और आ-, अंत में हमारा जो है नुकसान होता है। सो परमेश्वर का वचन हमसे कह रहा है कि we have to renunciation the one's own wisdom, we have to renunciate all the wisdom which is having our own. कई बार हम अपने स्वयं के विचारों के द्वारा हम गड़बड़ी लाते हैं अपने जीवन में, सो उसे हमें जो है त्याग देना है। दूसरी बात है। तीसरी बात जो है वो पर-, परमेश्वर को वचन पाते हैं कि we have to acknowledge God in everything. तीसरी महत्वपूर्ण बात जो हमें सीखना है वो ये है कि सब बातों में, सब बातों में चाहे वो हमें समझ में उस समय आए या ना आए, हम परमेश्वर को एक्नॉलेज करें। We have to acknowledge God in all our doing, in all our saying. इसलिए किसी ने कहा कि do good, say good, see good. ये चीजें हमारे अंदर होना जरूरी है। तो ये तभी हो सकता है जब हम जो है अपने मन के उन बातों को, कड़वाहट को त्याग दें जो ज्ञान की बातें हमें लगती है, परंतु हम पूर्ण मन से परमेश्वर को हम विश्वास करें, भरोसा करें। सो इसी बात को Proverbs chapter 3 verse number 5 में हम सीखते हैं, तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। छठे वचन में देखिए लिखा है, उसी को स्मरण करके सब काम करना।
Whatever work we start in the morning, when we do our work, when we start our work, what we have to do, we have to remember him. हमें उन्हें स्मरण करते हुए हर कार्य को करना है। देखिए, जब हम उन्हें स्मरण करते हैं तब हम पूर्ण रूप से उनका भरोसा करते हैं। जब हम पूर्ण रूप से उनका भरोसा करते हैं तब हम उनका आदर करते हैं। और इसलिए वो कह रहा है कि तू अपने, तू उसी को स्मरण करते हुए अपने सब काम करना, तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। सो हमारे जीवन में सीधा मार्ग अगर हमें चाहिए तो उसका सिंपल सा कारण बात यह है कि सवेरे उठते ही हमें स्मरण, परमेश्वर को स्मरण करना है। और इसलिए क्वाइट टाइम को हम हमेशा उस पर आप कहते हैं कि क्वाइट टाइम जरूर करें। सवेरे उठते ही परमेश्वर से प्रार्थना, परमेश्वर का वचन पढ़ना, उसे ध्यान करना, वो हमारे लिए बहुत ही बहुत ही जरूरी है। जो ऐसा करते हैं उनके लिए लिखा है कि उनके शरीर जो है भला चंगा रहता है। आत्मा तो भला चंगा रहेगा ही, शरीर भी भला चंगा रहेगा। तो दो प्रकार से आशीषों को हम देखते हैं जब हम सवेरे उठकर परमेश्वर के वचन को ध्यान मनन करते हैं। जब हम सवेरे उठते ही अपने समझ का सहारा नहीं लेते हैं, परंतु परमेश्वर के समझ के सहारा को जब लेते हैं तब हम संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये बात हमें करने की जरूरत है, क्योंकि शैतान जो है वो नहीं चाहता कि हम संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा करें। क्योंकि जगह, जब भी हम संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखेंगे तब क्या होता है कि हम परमेश्वर के लिए, परमेश्वर के अनुसार ही हम चलते हैं, हम अपने मन के अनुसार नहीं चलते हैं। और जिससे हम जो है शैतान के कार्यों को पूर्ण होते हुए वो शैतान नहीं देख सकता। इसलिए वो चाहता है कि हम निरंतर अपने विचारों से गलतियां करें और हम गलतियों में रहें और दुखी होते रहें, परेशान रहें और परमेश्वर को स्मरण ना करें। और इसलिए यहाँ पर सोलोमन महाराज जो है वो कह रहे हैं, तू अपने समझ का सहारा ना लेना, परंतु संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा करना, उसी को स्मरण करना और करके सारे काम करना, तब वह तेरे लिए मार्ग सीधा करेगा। तेरे सारे मार्ग को, whatever the works which, which you see the obstacles in your life, that all works will be done by God when you acknowledge God. जब परमेश्वर को आप स्मरण करेंगे, परमेश्वर पर भरोसा करेंगे, परमेश्वर का आदर करेंगे, तब आपके मार्ग जो हैं वो सरल होंगे। और जिसके द्वारा उसके आखिर के वचन में लिख पाते हैं, उसके सातवें वचन में देखिए वहां लिखा है, अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना, अपनी बुद्धि में, अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना। कई बार हम क्या, शैतान हमें क्या कहता है कि हम बहुत बुद्धिमान है, हमें बताता है और हमारे अंदर एक घमंड को लेके आता है। और इसलिए यहां पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि तू अपने दृष्टि में बुद्धिमान ना हो, परंतु क्या करना है, यहोवा का भय मानना और बुराई से अलग रहना।
जब हम अपने बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं तो हम बुराई कर सकते हैं, लेकिन जब हम यहोवा का भय मानते हैं तब हम परमेश्वर की दृष्टि में जो अच्छा है वही हम करते हैं, और जिससे हमारे जीवन में भला होता है। तो इसलिए देखिए यहाँ पे प्रोवर्ब्स का तीसरा अध्याय सातवें वचन में बहुत ही अच्छे रूप से कह रहे हैं, तू अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना, पर यहोवा पर भय का मानना और उस बुराई से अलग रहना। ऐसा करने से क्या होगा? हम कई बार पूछ सकते हैं कि ऐसा करने से क्या होगा? अगर हम परमेश्वर का भय मानेंगे तो क्या होगा? देखिए उसका जवाब जो है आठवें वचन में हम पा रहे हैं। वेरी सिंपल जवाब, ऐसा करने से तेरा भला होगा। ऐसा करने से क्या होगा? हमारा भला होगा। देखिए वहां लिखा है, ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा और तेरी हड्डियां पुष्ट रहेंगी। तो जितने भी विटामिन्स की कमी आजकल हम सुन रहे हैं हड्डियों की तकलीफ में, वो सारी चीजें जो है वो इसलिए है कि हम परमेश्वर के भय को नहीं मान रहे हैं। हम अधिकतर अपने चिंताओं में फंसे हुए हैं, अपने सोच में, अपने विचारों में, अपने कार्यों में, और हम सोचते हैं कि हम बुद्धिमान हैं और बुद्धिमानी से हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, परमेश्वर का वचन देखिए बहुत ही सरलता से हमसे बात कर रहा है, बहुत सरलता से कह रहा है कि अगर आप ऐसा करेंगे, अगर आप यहोवा का भय मानेंगे और अपने ऊपर निर्भर ना रहते हुए परमेश्वर पर निर्भर करेंगे और परमेश्वर के बताए हुए मार्ग पर जब चलेंगे, तब क्या होगा? वह लिखा है कि आप बुराई से अलग रहेंगे, और जब आप बुराई से अलग रहेंगे तो अपने आप ही आप स्वस्थ रहेंगे। और उसी बात को यहाँ कह रहे हैं कि ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा और तेरी हड्डियां पुष्ट रहेंगी। ये परमेश्वर चाहते हैं। God wants us to live a healthy life. He wants us to live a holy life. He wants us to live a life which is pleasing to God. तो इसलिए प्यारे दोस्तों, हमारे जीवन में ये पहलू बहुत ज़रूरी है। एक सिक्के के दो पहलू जैसे होते हैं, उस प्रकार अगर हम देखें तो दो पहलू में एक तरफ जो है वो हमें परमेश्वर का वचन को रखना है हमारे जीवन में, और दूसरे पहलू में प्रार्थना और आराधना को रखना है। तभी हम परमेश्वर का आदर कर रहे हैं, तभी हम अपने विचारों से नहीं परंतु परमेश्वर के विचारों के अनुसार चल रहे हैं, तभी हम संपूर्ण मन से परमेश्वर पर भरोसा करते हैं। सो एक आदर करने वाला जो विश्वासी है, जो परमेश्वर का आदर करता है, उसमें ये क्वालिटी होती है। और थोड़ा आगे देखिए, नाइन्थ वर्स में लिखा है, वहां पे लिखा है तीसरा अध्याय उसके नौवें वचन में, प्रोवर्ब्स चैप्टर 3 वर्स 9, अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी उपज के द्वारा को देकर परमेश्वर की प्रतिष्ठा करना। आने वाले सप्ताह में we have harvest festival.
Next Sunday we don't have Hindi service because we have a common service. So परमेश्वर क्या कह रहे हैं? परमेश्वर कह रहे हैं कि हम देने के विषय में भी हम सबसे आगे रहें। जब परमेश्वर हमें अच्छा सेहत देंगे, सब कुछ अच्छा देंगे, तो हमें क्या करना है? अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की, की सारी पहली उपज के द्वारा उसे देकर परमेश्वर की प्रतिष्ठा करें। Honour God by giving. Trust God. By trusting God you honour God. Then in the end he says that you give whatever God has given you. उसमें से थोड़ा सा परमेश्वर आपसे चाहते हैं। और वो, वो यहाँ पर इसलिए वो कह रहे हैं कि जब हम देने वाले बनते हैं तब हम परमेश्वर के लिए बड़े कार्य को हम करते हैं, जिसके द्वारा परमेश्वर जो है वो हमें इस बात को प्रमाण देते हैं कि हाँ, मेरा बेटा जो है वो मुझे ओबे कर रहा है, मेरी बातों को सुन रहा है, मेरी बातों को समझ रहा है। और इसलिए परमेश्वर हमसे चाहते हैं कि हम देने वाले बने। कई बार देने की बात आती है तो हमारा मन कहता है कि नहीं, इतना ना दें, थोड़ा सा दें। ये हमारे मन की बात है। लेकिन परमेश्वर ने हमें जो दिया है वो संपूर्णता में दिया है। जो कुछ प्रभु हमारे पास है आज, आप थोड़ा अगर अगर सोच के देखें अपने मन में, जो कुछ भी परमेश्वर हमें दिए हैं वो सब हमारे पास परमेश्वर ने दिया है। एक बार हम एक मीटिंग में थे, वहां पर बात करते हुए कह रहे हैं कि वो भजन संहिता 127 है, उसके पहले दो वचन में वहां लिखा है कि तू जो है, जो घर जो है तेरे पास, वो परमेश्वर ने तुझे दिया है। एक बार मैं उसे पढ़ना चाहूंगा, भजन संहिता 127। अधिकतर हम हाउस वार्मिंग सर्विंग में इस वचन को पढ़ते हैं। भजन संहिता 127, वहां पे लिखा है, यदि घर का बनाने वाला, यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसका बनाने वाला का परिश्रम व्यर्थ है। देखिए यहां पर इस वचन को पढ़ते हुए एक व्यक्ति ने कहा, मैंने मेहनत की, 40 साल 50 साल मेहनत करके बहुत से धन को इकट्ठा किया, बहुत कुछ इकट्ठा करके मैंने परिश्रम करते हुए अपने घर को बनाया। और यहां पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि यदि घर को यहोवा ना बनाए तो उसका बनाने वाला का परिश्रम व्यर्थ है। तो उसे समझ में नहीं आया कि ऐसा कैसे हो सकता, मैंने परिश्रम की, मैंने सब कुछ किया, मेरा मेहनत है, और यहां वचन कह रहा है कि यहोवा अगर घर को ना बनाए तो तेरा परिश्रम व्यर्थ है। उसके आगे देखिए लिखा है, यदि नगर की रक्षा यहोवा ना करे तो उसका रखवाले का जागना व्यर्थ है। तो उसे समझ में नहीं आ रहा था। तब उसे याद आया कि जो जीवन मेरे में है, जो ताकत मुझ में है, वो परमेश्वर ने दिया है। अगर ये जीवन, ये ताकत परमेश्वर नहीं देते तो क्या मैं घर बना सकता, क्या मैं परिश्रम कर सकता। तब उसके अकल में बात आई कि नहीं, परमेश्वर ने ही इस सब कुछ को किया है। वैसे ही हमारे जीवन में भी परमेश्वर सब कुछ हमें कर देते हैं, लेकिन कई बार हमें लगता है कि हमने सब कुछ किया। तो इसलिए यहां पर नीति वचन में बहुत ही अच्छे रूप से कह रहे हैं कि जो कुछ आपके पास है, प्रभु ने जो कुछ दिया है, उसमें से परमेश्वर को देकर परमेश्वर को ऑनर करो।
Give and honour your God, give and honour your God. और हम जानते हैं कि बाइबल में परमेश्वर के कई प्रिय लोग हैं। अगर आप डेविड के जीवन को देखें, David honour God by whatever he is having, everything is given to God. हम दाऊद के या डेविड के जीवन या दाऊद के जीवन हम देखते हैं, David honour God with all things what he had, whatever he had, he had given to God. अगर आप वो मंदिर को बनाने के लिए जब सारी चीजों को इकट्ठा कर रहा था, अगर हम देखेंगे तो वहां पाते हैं कि बहुत सारे सोने को, चांदी को और बहुमूल्य पत्थर को और अच्छे अच्छे लकड़ी को वो जो है परमेश्वर के भवन के लिए लेके आया बनाने के लिए। सो जो कुछ उसके पास था उसको देकर डेविड जो है वो परमेश्वर को ऑनर कर रहा है, परमेश्वर के आदर और महिमा को दिखा रहा है। और इसलिए परमेश्वर ने उसे प्रमुख स्थान दिए हैं। उन्हें कहा कि ये मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मेरा दास है। ठीक वैसे अगर जोस-, जोसेफ के जीवन में देखें, जोसेफ उसने भी परमेश्वर का ऑनर किया। जोसेफ के जीवन में हम देख सकते हैं कि बहुत सी कठिनाइयां थी उसके जीवन में। कभी भी उन कठिनाइयों के समय जोसेफ ये नहीं कहा कि ये कठिनाइयां परमेश्वर ने मुझे भेजी हैं, परंतु हर परिस्थितियों में जोसेफ जो है वो परमेश्वर को ऑनर करता रहा। और इसलिए परमेश्वर ने उन्हें ऑनर करते हुए उन्हें एक बहुत ही अच्छा वरदान दिया, वो ये कि जो भी ड्रीम्स कोई भी देखें उसका, उसके जो, उसके, उसका जो रहस्य है वो जोसेफ बता सकता था। और इसलिए जब वो विदेश में था वहां पर भी परमेश्वर ने उसे जो है ऑनर किया, परमेश्वर ने उसे ऑनर किया। इसलिए एक वचन देखिए मेरे साथ मिलकर पढ़िए, अ, पहला सैमुअल को निकालिए, फर्स्ट सैमुअल उसका दूसरा अध्याय उसका तीसवां वचन, फर्स्ट सैमुअल उसका दूसरा अध्याय उसका तीस, ती, thirtieth verse, first Samuel chapter two verse number thirty. वहां पर बहुत ही अच्छा बात परमेश्वर हमें याद दिला रहे हैं। परमेश्वर जो है अपने प्रिय लोगों से कह-, को याद दिलाते हुए कह रहे हैं, हे इज़राइल की प्रजा तुम ऐसे रहो। देखिए वहां लिखा है first Samuel chapter two verse number thirty, इसलिए इज़राइल के परमेश्वर यहोवा की यह वाणी है कि मैं, मैंने कहा था कि तेरा घराना और तेरे मूल पुरुष का घराना मेरे सामने सदैव चला करेगा, परंतु अब यहोवा की यह वाणी है कि यह बात मुझसे दूर हो, क्योंकि जो मेरा आदर करे मैं उनका आदर करूंगा, और जो मुझे तुच्छ जाने वे छोटे समझे जाएंगे। यहां पर परमेश्वर जो है उस इज़राइल को आशीष दूंगा उन्होंने कहा, उनके जीवन के हर पहलू में उन्हें आशीष दूंगा कहा। लेकिन जब उनके पूर्वजों ने परमेश्वर को भूलकर परमेश्वर का आदर करना छोड़ दिया, तब परमेश्वर उनको याद दिला रहे हैं, जो मेरा आदर करे मैं उनका आदर करूंगा। अगर हम परमेश्वर का आदर करना भूल गए हैं तो परमेश्वर एक बार फिर से हमें याद दिला रहा है, let us learn to honour God. और यहां पर जोसेफ जो है उन्होंने आदर किया परमेश्वर को।
उनके जीवन में बहुत कठिनाइयां आई, बहुत परेशानियां आई। उनके अपने भाइयों ने उन्हें मारकर उन्हें फेंक दिया, उन्हें बेच दिया, और इन विकट परिस्थितियों के बीच में भी वो परमेश्वर को ऑनर करता रहा, परमेश्वर का आदर करता रहा, परमेश्वर के नाम को ऊंचा उठाते रहा। दुख में, तकलीफ में, परेशानी में वो सारी बातों को करता रहा, इसलिए परमेश्वर ने उसे ऑनर किया। देखिए, यहां पर बहुत ही स्पष्ट रूप से हम बात को देखते हैं कि जो मेरा आदर करेगा मैं सदैव उनका आदर करूंगा, परंतु जो मुझे भूल जाएगा मैं उन्हें भूल जाऊंगा। बहुत ही कठोर वर्ड है ये। परमेश्वर के वचन में कई बार ऐसे ऐसे वचन, वचन आए हैं जो परमेश्वर चाहते नहीं बोले, परंतु लोगों के हृदय के, अ, जो पत्थर हृदय जो है उसे ठीक करने के लिए कई बार परमेश्वर का वचन इस बात को याद दिलाता है कि अगर तुम मुझे भूल जाओगे तो मैं भी भूल जाऊंगा। हालांकि परमेश्वर भूलने वाले नहीं हैं, अगर भूल जाते तो हम एक क्षण भी नहीं रह सकते हैं। लेकिन क्रोध में इन लोगों ने, इज़राइल के लोगों ने क्रोध को दिलाया परमेश्वर के लिए। जब परमेश्वर के विरुद्ध क्रोध दिलाया तो क्रोधित होकर उन्होंने कहा कि ये बात जो है मैं करूंगा, अगर तुम मुझे भूल जाओगे तो मैं भी तुम्हें भूल जाऊंगा। सो जोसेफ हमें याद दिलाता है कि परमेश्वर कैसे ऑनर करने वालों को ऑनर करता है। वैसे हम डैनियल की किताब में शद्रक, मेशक, अबेदनगो को देखते हैं। वे ती, वो, वो तीनों भी परमेश्वर का आदर किया, उन्होंने जीवित परमेश्वर का आदर किया। डैनियल की किताब उसके दूसरे अध्याय में हम पाते हैं जहां पर लिखा है कि शद्रक, मेशक, अबेदनगो को जब उन्होंने जब अग्नि के कुंड में डालने का आदेश दिया तब उन्होंने कहा कि हम परमेश्वर का आदर करेंगे, ना कि किसी और चीजों का। पिछले दिनों में आप देख सकते हैं, हालांकि हमें बोलना नहीं है, परंतु कम से कम एक लाख अस्सी हजार के आसपास जो है केवल टैंक बंड में उन्होंने दस दिन उनका आदर किया, उसको फेंक दिए। ये उनकी रीति रिवाज है जो भी है, परंतु जो परमेश्वर का ऑनर करने वाले हैं, क्या वो दस दिन केवल परमेश्वर का ऑनर करके भूल जाएंगे? नहीं, हमें हमेशा परमेश्वर के आदर करने की जरूरत है। सो शद्रक, मेशक, अबेदनगो ने परमेश्वर का आदर किया और परमेश्वर ने उन्हें आदर किया और उन्हें उन्होंने बचाया। उस अग्नि के कुंड में तीन लोगों को डाला गया, लेकिन जब देखे तो वहां पे तीन नहीं चार लोग थे। वहां पर यीशु मसीह को भी हम देखते हैं। So learn to honour God, learn to honour God. और उसी बात को नीति वचन उसके तीसरे अध्याय उसके नौवें वचन में पाते हैं, तुम अपने जीवन के जो कुछ है, पहली उपज है, जो भी है, उसे परमेश्वर को देकर परमेश्वर की प्रतिष्ठा करो। Honour your God with whatever you have. जैसे डे-, डेविड ने किया, जैसे जोसेफ ने किया, जैसे शद्रक, मेशक, अबेदनगो ने किया, वैसे आपको और मुझे भी करने की जरूरत है। जब हम नए नियम में आते हैं तो प्रेरित पौलुस को, पतरस को और उन शिष्यों को देखते हैं।
और जब जो ऑनर करने वाले हैं परमेश्वर उन्हें ऑनर करते हुए कुछ काम को सौंपते हैं। तो नए नियम में जितने लोगों ने परमेश्वर को ऑनर किया, जितने लोगों ने परमेश्वर को आदर दिया, उनको परमेश्वर ने कुछ काम सौंपे हैं। वो काम आपको और मुझे भी करने की जरूरत है। तो आइए हम तीन कार्य हैं उसे हम याद करके हम समाप्त करेंगे। परमेश्वर को जो आदर करते हैं वे जो है परमेश्वर की स्तुति करते हैं, परमेश्वर के वचन को के का पालन करते हैं। ये दो बातें हमारे जीवन में होना है। और इसलिए परमेश्वर जिन्हें हमें बुलाए हैं वो हमें क्या कहते हैं, एक बात देखते हैं, बुक ऑफ एक्ट्स में आइए। बुक ऑफ एक्ट्स उसका पहला अध्याय, उसका एट्थ वर्स हम सब जानते हैं, इट्स अ मेमोरी वर्स। प्रेरितों के काम उसका पहला अध्याय, उसका आठवां वचन, book of Acts chapter one verse number eight, जहां पर यीशु मसीह के आरोहण के बाद यीशु मसीह अपने शिष्यों के साथ जो, जो है बातें करते हुए उन्होंने इस आज्ञा को दिया, इस कमीशन को दिया, कमांडमेंट को दिया कि आपको ये करना है। यीशु मसीह अब उनके साथ नहीं है, वो स्वर्ग में आरोहण हो गए। उसके बाद शिष्यों को क्या करना है उस बात को उस आठवें वचन में हम पाते हैं। वहां लिखा है, जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ्य पाओगे और यरूशलेम में, सारे यहूदिया में, समरिया में और पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होंगे। यहाँ आठवां वचन बहुत ही स्पष्ट रूप से हम जानते हैं उसका बैकग्राउंड। जब यीशु मसीह चले गए तो उन्होंने बारह शिष्यों को चुना और कहा आपको जाकर जो है सुसमाचार सुनाना है। कैसे सुनाना है? पवित्र आत्मा की शक्ति के द्वारा। देखिए वहां लिखा है, जब पवित्र आत्मा तुम पर आएगा तो तुम सामर्थ्य पाओगे। सो परमेश्वर की आत्मा जो है हमें सामर्थ्य देती है, पहला सत्य है। और जो सामर्थ्य हम पाते हैं उस सामर्थ्य के द्वारा परमेश्वर का आदर हमें करना है। और इसलिए कह रहा है कि जो परमेश्वर की सामर्थ्य तुम्हें आएगी तो तुम्हें क्या करना है? तुम्हें मेरा गवाह बनना है। कहां पर? जहां आप रहते हो वहां पर गवाह बनिए, आपके आसपास आप गवाह बनिए, और आपको अगर परमेश्वर विदेश ले जाते हैं तो वहां पर भी आपको गवाह बनना है। So the one who honor, the first quality of yours and mine should be, हमें परमेश्वर के गवाह बनना है। That is the first important thing we have to do. If we are honoring God, surely we will testify about him. अगर हम परमेश्वर का आदर करने वाले हैं तो हम जरूर उनका गवाह बनकर रहेंगे। जहां पर भी हम जाएंगे तो लोग हमें पहचानेंगे, क्यों कहेंगे कि ये मसीह के लोग हैं, ये मसीह के द्वारा चुने हुए लोग हैं। हमारे चेहरे पर वो रौनक जो है उन्हें दिखाई देना चाहिए कि हम उनके गवाह हैं। सो पहली क्वालिटी परमेश्वर आपसे और मुझसे चाहते हैं। The best way to honor him is to witness about him. We praise him, that is good. We obey God's word, that is good. We pray, that is good. At the same time, we have to witnesses, to be witnesses in this world. परमेश्वर हमें इसीलिए इस दुनिया में रखा है कि हम उनके गवाह बनकर रहें।
तो प्यारे दोस्तों, परमेश्वर आपको और मुझे, अगर मैं और आप ये कह रहे हैं कि मैं परमेश्वर का आदर करता हूं, तो परमेश्वर कह रहे हैं कि आप मेरे गवाह हो। परमेश्वर ने हमें टाइटल दिए कि you are my witnesses. ये पहला है हमारे जीवन में होना। दूसरी बात, what we have to be. आइए मेरे साथ मिलकर सेकेंड कोरिन्थियन में आइए। सेकेंड कोरिन्थियन में एक और टाइटल है, अगर हम परमेश्वर का आदर करते हैं, if we are we honour God with all our heart, what we have to do is second Corinthian five verse twenty. ये भी मेमोरी वर्स है, ये भी सबको मालूम होना चाहिए। दूसरा कोरिन्थियन उसका पांचवा अध्याय उसके बीसवें वचन में लिखा है, इसलिए हम मसीह के राजदूत हैं। सेकंड टाइटल, पहला उन्होंने कहा जो परमेश्वर का आदर करते हैं वो परमेश्वर के गवाह रहते हैं। दूसरा वो कह रहे हैं जो परमेश्वर का आदर करते हैं वे परमेश्वर के राजदूत हैं। मानो परमेश्वर ने हमारे द्वारा विनती करते हुए कहा है, हम मसीह की ओर से निवेदन करते हैं कि परमेश्वर के साथ मेल मिलाप करो। तो यहां पर दूसरा quality God wants us to be in this world, we are ambassador. हम इस दुनिया में परमेश्वर के जो है एम्बेसडर हैं। अगर हम परमेश्वर का आदर कर रहे हैं तो हम परमेश्वर के एम्बेसडर हैं, इस बात को याद रखिए। और एम्बेसडर का काम हमें मालूम है, राजदूत का काम यह है विदेश में रहकर अपने देश के बारे में बताए। हम सब इस विदेश में हैं, यह हमारा देश नहीं है। हमें स्वर्ग के बारे में लोगों को बताने की जरूरत है, क्योंकि हमारा देश वो है जहां पर हमें हमेशा हमेशा रहना है। सो प्यारे दोस्तों, हम इस दुनिया में एक यात्री की तरह हैं और एक यात्री की तरह परमेश्वर का आदर करते हुए हम जी रहे हैं, और इसलिए परमेश्वर हमसे कह रहा है कि तुम मेरे राजदूत हो, you are my ambassador. क्या मैं और आप परमेश्वर का आदर इस प्रकार कर पा रहे हैं? ये दूसरी बात है। तीसरी बात, परमेश्वर हमें एक और टाइटल से याद करना, याद दिलाना चाह रहे हैं, जो यीशु मसीह ने अपने शिष्यों को दिया। आइए मेरे साथ मिलकर मत्ती रचित सुसमाचार उसका चौथे अध्याय उसके उन्नीसवें वचन में आते हैं। चौथा अध्याय, Matthew's gospel chapter two verse chapter four verse number nineteen. मत्ती रचित सुसमाचार उसका चौथा अध्याय उसका उन्नीसवां वचन। जब यीशु मसीह अपने सेवा को प्रारंभ किए तो उन्होंने अपने शिष्यों को इकट्ठा करना शुरू किया और इकट्ठा करते हुए शुरू में उन्होंने एक बात कहा। पहले जब चौथे अध्याय को आप पढ़ेंगे तो वहां पर देखेंगे कि यीशु मसीह अपने चेलों को जब इकट्ठे कर रहे थे तो गलील के झील के पास थे। वहां पर उन्होंने दो भाइयों को देखा, एक शमौन और एक शमौन पतरस एक है, उसका भाई अंद्रियास है। दो हैं, पीटर एंड एंड्रू। ये दोनों जो है मछली को पकड़ रहे हैं और मछलियों को पकड़ते हुए वो अपने जाल को जो है पानी में डाल रहे हैं और मछली को पकड़ रहे हैं। और यीशु मसीह वहां से गुजरे। उस झील के पास से गुजरते हुए यीशु मसीह ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ। प्यारे दोस्तों, मैं और आप यीशु मसीह के पीछे चलने वाले हैं।
हमारा टाइटल ही वो है, we are Christians means we are follower of Christ. और यहाँ पर यीशु मसीह अपने चेलों को बुला रहे हैं, कह रहे हैं कि मेरे पीछे चले आओ तो तुम को मैं मनुष्यों का पकड़ने वाला बनाऊंगा, fishers of men. The third title, God reminds us that if you honor God, you are be called the fishers of men. आप जो है मनुष्यों को पकड़ने वाले हैं, इस बात को आपको याद रखना है। ये तीनों चीजें हमारे अंदर परमेश्वर चाहते हैं कि वो हो, क्योंकि हम परमेश्वर के पीछे चलने वाले लोग हम कह रहे हैं, और जब हम परमेश्वर के पीछे चलने वाले हैं तो ये हमारे अंदर क्वालिटी होना चाहिए। चाहे किसी भी परिस्थिति में क्यों ना हो, मैं परमेश्वर के गवाह बनकर इस दुनिया में रहूं, परमेश्वर की रोशनी को फैलाने वाला बनूं। चाहे कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो, मैं परमेश्वर का राजदूत हूं, इस बात को याद रखने वाला बनूं। तीसरा, मैं मनुष्यों को पकड़ने वाला। मनुष्यों को पकड़ने वाला का अर्थ ये नहीं कि हम पकड़ के उनको बेच दें या उनके ऑर्गन्स को भेज दें, ऐसा नहीं है। उसका अर्थ ये है कि हम जो अंधकार में जा रहे हैं, जो अपने जीवन को नाश कर रहे हैं, जो अनजाने ही परमेश्वर से दूर चले जा रहे हैं, उन्हें पकड़कर परमेश्वर के मार्ग में लेके आना है, उन्हें पकड़कर परमेश्वर के कार्यों में संलग्न करना है। और इसी काम के लिए यीशु मसीह इस दुनिया में आए और उन्होंने अपने बारह शिष्यों को चुना। परमेश्वर आज कलीसिया को चुने हैं, कलीसिया में आपको और मुझको चुने हैं, और वो चाहते हैं कि हम उनके लिए मछुआरे बने, मनुष्यों को पकड़ने वाले बने। जो भी लोग इस दुनिया में अंधकार में हैं, जो परमेश्वर के विरोध में हैं, जो परमेश्वर के कार्य को समझ नहीं पा रहे हैं, उनके लिए परमेश्वर ने आपको और मुझे एक मनुष्य को पकड़ने वाला बनाया है, the fishers of man. प्यारे दोस्तों, ये तीन क्वालिटी के द्वारा मैं और आप परमेश्वर का ऑनर करें, परमेश्वर के नाम को ऊंचा उठाएं। अगर मैं और आप इन तीन बातों को करने में सक्षम हैं तो मैं और आप दाऊद की तरह इस प्रकार हम कह सकते हैं। आइए मेरे साथ मिलकर आखिरी वचन को पढ़कर समाप्त करेंगे। भजन संहिता उनतीसवां अध्याय, साम नंबर 29। साम नंबर 29 में जो भजनकार हैं वो याद दिला रहे हैं कि चाहे किसी प्रकार की परिस्थिति क्यों ना हो, परमेश्वर आपसे और मुझसे बातें कर रहा है। वो चाहता है कि मैं और आप परमेश्वर की महिमा करें, परमेश्वर के नाम की महिमा करें, पवित्रता में शोभायमान होकर यहोवा को दंडवत करने वाले बने। देखिए उसका पहला वचन लिखा है, हे परमेश्वर के पुत्रों। देखिए बहुत ही अच्छे रूप से वो हमें बुला रहे हैं, हमसे कह रहे हैं you are the child of God. हे परमेश्वर के पुत्रों, यहोवा का, हाँ यहोवा ही का गुणानुवाद करो, यहोवा ही का गुणानुवाद करो, यहोवा की महिमा और सामर्थ को सराहो। Honour God. Let us learn to honor God. Let us ascribe God. क्योंकि जब हम परमेश्वर के पुत्र हैं, हम ये कार्य को हम बहुत ही अच्छे रूप से करने वाले बने। दूसरे वचन में लिखा है, यहोवा के नाम की महिमा करो। Because you are the children of God, you are the child of God. What we have to do, we have to honor God. We have to honor God. जैसे दाऊद ने किया, जोसेफ ने किया, शद्रक मेशक अबेदनगो ने किया, जैसे शिष्यों ने किया, जैसे कलीसिया में अर्ली चर्च के बिलीवर्स ने किया, जैसे चर्च फादर्स ने किया, जैसे परमेश्वर के लोगों ने अलग अलग युग में उस कार्य को किया, वैसे ही आपको और मुझे भी करना है। Let us think of this God's word which reminds us that हम संपूर्ण मन से परमेश्वर का आदर करें। संपूर्ण मन से उस पर भरोसा जब हम करते हैं तो हम उनका आदर करते हैं। हम हमारे पास जो कुछ भी हमारे पास है उसके द्वारा हम यहोवा की प्रतिष्ठा करें। जब ऐसा करते हैं तो परमेश्वर हमारी आत्मा को और साथ ही साथ हमारे शरीर को भी भला चंगा रखता है। हमारे जीवन के हर कमजोरी को हटाकर हमें परमेश्वर ऑनर देते हैं। The one who honors God, God surely honors them. So let us learn this simple uh, clue that let us learn to honor God. Let us keep our focus towards God to honor Him all the time. क्योंकि हमारे लिए परमेश्वर ने सब कुछ दिया है, सब कुछ किया है। उन्होंने अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को हमारे लिए भेज दिया ताकि हम जो है नजात को पाएं, ताकि हम अनंत काल के जीवन को पाएं। और जो हम अनंत काल के लिए बुलाए गए लोग हैं, हम इस दुनिया की बातों में फंसकर, दुनिया की चीजों में फंसकर हम परमेश्वर का ऑनर करना ना भूलें, परंतु निरंतर हम परमेश्वर का ऑनर करते हुए हम निरंतर अपने कार्यों में आगे बढ़ सकें। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं और हम परमेश्वर के वचन को जो सुने हैं उसे केवल सुनकर हम भूल ना जाएं, परंतु जो परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत किया है उसके अनुसार चलने का प्रयत्न करें। Let us learn to praise Him, let us learn to obey Him, let us learn to trust His holy name. हम संपूर्ण मन से, with all of your heart, with all of your soul, you trust God. हमने पिछले सप्ताह सुना था कि we have to love God. Today, the word of God reminds us that honor God, because God has chosen you with a great purpose. परमेश्वर ने अपने मुख्य उद्देश्य के द्वारा परमेश्वर ने आपको चुना है और इसलिए वो चाहते हैं कि हम उनका आदर करें, उनकी महिमा करें, उनकी प्रतिष्ठा करें। परमेश्वर चाहते हैं कि हम अपने जीवन से उनकी प्रतिष्ठा करें, अपने विचारों से, अपने कार्यों से उनकी प्रतिष्ठा करें। परमेश्वर हम सबों को आशीष दे कि हम अपने जीवन काल में उनके उनको ऑनर करते हुए आगे बढ़ सकें। पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं इस अच्छे समय के लिए, आज के दिन के लिए। हाँ प्रभु जी, आपका वचन हमें याद दिलाता है कि हम संपूर्ण वन से आपका भरोसा करें, आपका आदर करें और प्रभु जी आपके नाम को ऊंचा उठाएं। पिता परमेश्वर, आपने हम हमें एक विशेष रूप से चुना है ताकि हम इस दुनिया में एक गवाह के रूप में आपकी गवाह को लेकर, आपकी रोशनी को लेकर हम दुनिया में फैलाने वाले बन सकें। आप चाहते हैं कि हम एक राजदूत के रूप में, एक एम्बेसडर के रूप में आपकी सेवा को इस दुनिया में हम करने वाले बन सकें। प्रभु जी, आप चाहते हैं कि हम मनुष्यों को पकड़ने वाले बने, fishers of men. That's what you want us to do. Lord, please help us to be as you want us to be. Lord, help us to do what you want us to do. प्यारे परमेश्वर, आप जो चाहते हैं वो हम भी अपने संपूर्ण मन से करने में सहायता करिए। प्यारे प्रभु जी, आपने हमें चुना है इसलिए धन्यवाद देते हैं। आपने हमें बचाया इसलिए धन्यवाद देते हैं। आप हमें चला रहे हैं इसलिए हम धन्यवाद देते हैं। पिता परमेश्वर, आप सहायता करिए कि जो आप चाहते हैं वो हम अपने जीवन से करने वाले बन सकें। पिता परमेश्वर, अपने प्रिय लोगों को आप आशीषित कीजिए ताकि आने वाले महीने भर वे आपके प्रेम में बढ़ते हुए, आपको ऑनर करते हुए, आपकी बातों में संलग्न होकर आपके नाम की महिमा करने में सहायता करिए। उनके जीवन में जो भी रुकावटें हैं वो यीशु मसीह के नाम से दूर होने पाए हमारी प्रार्थना है। उनके हृदय में जो भी भय है उसे आप दूर करिए ताकि उनके मनों में परमेश्वर का भय समा सके और वे बुराई से भागने वाले बन सकें। प्यारे प्रभु जी, हम सबों को आपके हाथों में समर्पित करते हुए आपके मधुर वचनों के लिए धन्यवाद देते हुए छोटी सी प्रार्थना को हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।